नमस्कार मैं हूं जोट्साचार डॉक्टर विंत्र पाथि आप देख रहें भागई गुरु कारक्रम भागई गुरु कारक्रम में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज हम आपसे बात करेंगे कि आज की पंचांग की क्या इस्तिति है सुरूदेग अपहों क्या रहूकाल कब है दिशासूल कब है कौन से तिती है कौन सा नचत्र है कौन सा योग है कौन सा करण है इस सारी बात हम आपको बताएंगे आज का महा मंतर क्या है महा मंतर का जब कैसे करेंगे जब करने साब को क्या फायदा मिलेगा बारा राश्यों की बारे में बताएंगे कि बारा राश किसे घर में सानाई बजेगी किस अंके के प्रयोक करने साब को अपार सफलता मिलेगी किस रंग के प्रयोक करने साब की महान उन्यत होगी सौधानी के अबरत नहीं उपाय क्या करने सारी बाते बताऊंगा गुरू के नुसके भी बताऊंगा दर्सकों के प्रश्णों का उत्त भी दूँगा आज जिनका जन्मदीन है उनकी भी बारे में बताऊंगा आप देखते रहेए भाग की गुरु कारेकर बात करते हैं आज के पंचांग की आज चोबीस नॉम्बर दो हेतर तेईस दिन है शुक्रवार सुर्योदय होगा सबेरे छे बच के पचास मिनट पर सुर् संद्रमा रहेगा मीन राशी में शुक्ल पक्ष है द्वादसी तिथी है रेवती नशत्र है सिध्धी योग है और आज का जो सुम महुरत है वह 11 बच के 46 मिनट से लेके 2 पार 12 बच के 28 मिनट तक रहेगा रहु काल है सुबह 10 बच के 48 मिनट से लेके 2 पार 12 बच के 7 मिनट तक रहेगा पस्षिम दिशा का दिशा शूल है आप को एक बात का ध्यान रखना है कि आज जो है अगर आप कोई भिन्याकार करना चाहते हैं तो सुबह मुरत में ही करें रहु काल में कोई भिन्याकार न करें आज ब्रहस्पत की राशी मीन राशी पर है मीन राशी पर सनी क की साड़े साथी चल रही है तो इस तेंजर सो कोई लेंद देना करें अग्यात ब्रैक्ति सो कोई डेल ना करें और ध्यान रखें कि तेजगत की गाड़ी नचलावें हैल्थ पर विसेज ध्यान रखें और अपने को चैनलाइस करके अपने लक्ष के प्रत लग जाएए जो महा मंत्र है जगत के अतिशाती देवी माता लक्षमी जी का है जदी आपकी जीवन में धना भाव है धन के दिक्कत है तो आप एक दमचिंतित नहों आपकी कुंडिली में दूसरी ग्यारमे का संबंध छठे भाव से है या अठ्वे भाव से है और आपको धन को ले करके द देन 21 शुक्रवार पढ़िए और सफेद रंग का वस्तरधान करें और कमल गटे के माले से पढ़िए और कमल का पुष्प माता लक्षमी को अरपित करें देखिएगा कि आपकी धन की स्थिति एक दम बदल जाएगी आपकी माली हालत में उतरोतर सुधार होगा अब आईए कुझ विदेश जय का कौन राजनीति में जाएगा कइसका भगोधय होगा और कि संक्र प्रॉग करने से आपको लाह मिलेगा कि रंग के प्रॉग करने से आपको अपार सफलता मिलेगी साथानी के अपरतनには उपाय क्या करना है सारी बात हम आपको बताएंगे आई यह शुर सफलता मिलेगा इच्छित धनलाव होगा धनधान में ब्रद्धी का यूग बंदा है नय प्रकार का बैपार करने के आउसर मिलेंगे विद्यार्थियों के लिए कालखंड अति उत्तम है विद्यार्थियों के लिए पढ़ाय लिखाई के लिए विदेश जा सकते हैं जो खेल मिलेगा धन धान के चत्र में किया गया प्रयास अर्तक होगा आपको बड़े पैमाने पर धन लाब मिलने की संभावना बन रही है सौधानी क्या बरतनी है एकाग रोकर अपने कारिच्षतर में लगें सफलता मिलने का प्रभल यूग बन रहा है उपाय क्या करना है सूरीदेव को जला विशेक करें कैसे पर के का पात्र लेजिए उसमें चाहल लाल अच्छा को लाल लग में रंग लीजिए केश डालिए रोली डालिए और लाल रंग का पूस्प डालिए गुलाब का फूलो चैंड़हुल का फूलो डाल करके सूरी देव का विशेक करिए ओम घ्रेडी सूरिया नमा इस मंतर से विशेक करिए आपका सूरी ग्रह मजबूत होगा बात करते हैं ब्रिश राशी की जो ब्रिश राशी की जातक हैं आपके दौरा किया गया प्रयास सार्थक होगा प्रयासत कारों में अपार सफलता मिलेगी माली हालत अच्छी होगी जदि आप लेखाग हैं शायतिकार हैं तुस्से आपको धन मिलेगा आपका केरियर सांदार होगा परिश्रम से अत्यदिक लाप प्राप्त होने की संभावना बन रही है दूर देश के आत्रा होगी अध्यात्मिक विकास का यूग बन रहा है यात्रा तितातन दिशाटन इतादी से आज आपको लाप मिलेगा सरकारी नोकरी मिलते हुए दिख रही है सौधानी के अपरतनी है आज सौधानी आपको अपरतनी के आपको अपने गुस्से पर नियंतना डखना उचित रहेगा उपाय क्या करना है सफेद वस्तर दान करें किसी गरीब को दूध या दही खिला में सुभंके साथ सुबरंगे बैगनी लक्मिटरे साथ हरी कृष्णी बात करते हैं मिठून डाशी की जातक हैं आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा है आपकी जो परिशानियह दूर होंगी आपको रुका हुए धन पराप्त होगा पर्यासरत कारियों में अपरत्तास्त रूप से सफलता मिलने का युग बन रहा है परिवार मेंने महमान के आगवन का योग बन रहा है महमान के आगवन से परिवार में खुष्यों का माहौल होगा पत्नी का सुक्पराप्त होगा चतुरतीक लाब से मन परसंड न रहेगा दूर देश के आत्रा होगी, बच्चों की टेरिटरी में दखल अंदाजी न करें, शेर ट्रेडिंग से धनलाब मिलेगा, फाइनेंस के छेत्र में बड़ी सफलता मिलेगी, शेर ट्रेडिंग से भी धनलाब मिलते हुए दिखता है, सौधानी के अपरत नहीं है, को हरा, चिडियों को दाना खिला में, सुबंके छे, सुबरंगे शी ग्रीन, लक मीटर है आट, हरे एक रशी, बात करते हैं करकराशी की, जो करकराशी की जातक हैं, आज आपके अंदर जो अपनी उर्जा है, उसको सही दिसामिलागा में, आपके पास सफर में तूर्जा है उर्जा का दूर्पयोग न करें, बड़ी सफलता का योग बन रहा है, विद्दार्थियों के के लिए बहुत ही अच्छा समय चल रहा है, आप जिधर भी एफ़ल्ट करेंगे, उसमें आपको बड़ी सफलता मिलेगी, धनलाब मिलेगा, खड़ें तरकारी बिफल होंगे, म अधानी बरतनी की जो आपकी उर्जा है न, उसको सही दिसामे लगा में, आलश्य का परित्याग करिए, उपाय का करना लाल वस्तर दान करिए, जुरतमंद को भोजन और सिक्षा की बेवस्ता करिए, आपके लिए स्रेस कर रहाएगा, सुबंक है आठ, सुबंक है आठ, सु बैपार से भी लाफ मिलते हुए दिख रहा है, बिदेश में निया बेवशाय कोलने के उसर मिलेंगे, साहतिक जगत में आज आपको काफी नाम होगा, यस मिलेगा, परतिष्टा बढ़ेगा, साहतिक शेतर से आयके संसाधन भी प्राप्त होंगे, नियाले में अगर कोई भ पर नियंतर रखें, सोच समझ करके किसी कारे को करने की चुरत है, आपका समय उकुल चल रहा है, उपाय क्या करना है, सूरी देव की पूजा अर्चना करें, जला विशेक करें, सुबंग है पांच, सुबरंग है महरून, लक मीटर है आठ, हरे क्रिश्न, बात करते कन्यारा से की जातक हैं, आज आपको लेखाने उसाहित के चित्र से धनलाफ मिलेगा, आपको सम्वान प्राप्त होने की संभौना बन रही है, भूमी भूमन, जमीन, जैदाद, प्रापल्टी, किरिश्योगी भूमी, खरिदने के सुन्दर औसर प्राप्त होंगे, आपको संतान सु संतर में, आप अच्छा परदर्संद करेंगे, अगर आप कोई मैच या कोई नया टार्केट बना के कोई कारे करेंगे, तो उसमें आपको अपरत्यासुत रूप से बड़ी सफलता मिलते हुए दिख रही है, सौधानी के अबरत्नी है, आप अपनी उर्जा का परियोग सही दिसा में करें, निगेटिव सोच से बचें, उपाय क्या करना है, भगवान स्री गड़ेश की आरात्ना करें, सुब अंके छे, सुब रंगे हरा, लक मीटर है आठ, हरी क्रिशना, बात करते हैं तुलाराशे की जो तुलाराशे की जातक हैं, आज आपकी परतिष्ठा में ब यूग बन रहा है, समुदर के किनारे बैपार करेंगे, उस से आपको अपार सफलता मिलेगी, परिवार में सुब और मांगले कारे होने का यूग बन रहा है, आज आपको अचानक धनलाब मिलते वे दिख रहा है, आपकी माली हालत सुद्रिड होगी, परिवार में कुछ न करते हैं उपाय क्या करना है अपनी वहन को स्वीत वस्त्र या चांदी का सिक्का उपाहार दें सुभंके दोशुबरंगे नीला लक्मीटर है साथ हरे कृष्णा बात करते हैं ब्रिश्चिक राशी की जो ब्रिश्चिक राशी की जातक हैं आज आपको चारों तरफ से होने का समाचार मिलेगा परिवार में सुभ और मांगली कार होने से मन प्रफुलित रहेगा भाई बहनों के लिए यह स्वर्लिम समय है उनको सुख मिलेगा वहन खरी देंगे घर खरी सकते हैं नए कारे संपन्न होंगे नए इंड़स्ट्री लगाने का युग बन रहा है ज घटें तरकारी विफल होंगे जो बात आपको खराब लगती है उस तरह की भाषा का परियोग दूसरों के साथ न करें कई बारा बारी इतना अग्रेशिव होके बोलते हैं कि आपके अपने ही आप से सत्रुत बरताव करते हैं और अपनों के वीच में गैरो जैसे महसूस कर करते हैं तो जरुरत है आत्म मुल्यांकन करने की और अपने में सुधार करने की सौधानी के अबरत नहीं है आप गुस्ते पर नियत लड़के उपाय क्या करना है राम भक्त स्री हनवान जी की अराधना करें सुबंके 6 सुबंके के सरिया लक मीटर है आठ हरे कृष्ण बात करते हैं धनुराशी की जो धनुराशी की जातक हैं आज आपको बेवज़ा गुसा आएगा गुसे पर अगर आप नियंतरा नहीं रखेंगे तो आपका कारे बिगड़ सकता है इसलिए गुसे पर नियंतरा रखें जदी आप संपादक हैं संपादकी कारे करते हैं तो आपक पर विशेश ध्यान रखने की जूरत है आज आपको सरकारी नोकरी मिलने का भी योग बन रहा है पदोनत का योग बन रहा है आप अपनी उर्जा का प्रयोग सही दिसा में लगावें कई बार बहुत निगेटिव थौट में चले जाते हैं परिशान हो जाते हैं तर नकरात्म सुबंक विचारधारा से दूर रहें आज आपको कोई बड़ा जिम्मेदारी मिल सकता है कोई लेखाक हो सकते हैं किताबे लिख सकते हैं गरंतकार हो सकते हैं सिक्षा के छित्र में उच्पत प्राप्ति का भी योग बन रहा है सौधानी के अबरत नहीं स्वास्त को ले करक बात करते हैं मकराशी की जो मकराशी की जातक हैं आज आपको निर्माड कारे करने का उसर मिलेगा कश्ट्रक्षन और माइन से धन मिलेगा गुस्षे में और सिक्र निड़ा लेने से बचें नई तो आपको भारी नुक्सान हो सकता है कई बार आप बहुत एग्रेसिव होके निड़े लेते हैं जल्दवाजी में लेते हैं जिससे आपको दिक्कत होती है नए प्रकार के बैपार करने का उसर मिलेंगे सुबह कारे का योग बनेगा जमीन और वहन खरीश सकते हैं रोग और सत्रू आपके परास्ट होंगे माता पिता का सुख मिलेगा आपको नए तर करने से बचें उपाय क्या करना सर्शो के तेल का दिपक जलाना आपके लिए वैतर रहेगा सुबंके आठ सुबरंगे हरा लक मिटर साथ हरी कृष्ण बात करते कुम्बराशी की जो कुम्बराशी के जातक हैं आज आपके परिवार में सुबह और मांगलिकार होने के आउस योग बन रहा है नए बैपार के आउसर मिलेंगे बिद्दार्थियों और खिलाडियों के लिए यह समय सरोतम चल रहा है बिद्दार्थों की करियर के लिए बहुत अच्छा है खिलाडियों की करियर के लिए भी अच्छा है खिलाडियों को खेल जगह से लाभ मिलेगा और लग्मिटरेण अठो भात करते हैं तिम्राशी मीन की जो मेन्राशी की जातक हैं आज आपको अपने भावनाओं पर नियत नड़के एन कई बार आप भाऊक्ता में बाखे खार बाख्म करते हैं जो अपके लिए नुक्सान दे हो सकता है तो भाऊक्ता में बाखे कोई भी निड़े न लें दिल के वजा दिमाग से निड़े लें आज अपने किम्ति बाड़ी से धन कमाने का योग बन रहा है समय आपका बहुत किम्ती है समय का सुद्धिप्योग करिए और या जो समय है अनुकुलता लियो हुए है भाग भी आपका प्रबलतम तरीके से साथ दे रहा है जितना पहनत करेंगे उससे जादे आपको धनलाब होगा प्रचूर मातरा में धनलाब मिले की संभोना बन रही है माली हालत ससक्त होगी दूर देश के आतरा होगी बिदेश कमन का योग बन रहा है आपके पुराने मित्रों के मिलने से मन परसंद रहेगा आज आपको शिक्षा में कोई बड़ी जिम्यदारी मिल सकती है सौधानी के अबरत नहीं हैं आपका समय सर्डिम चल रहा है समय का सुधु प्योग करें आलश में अपना समय नश्ट न करें उपाय क्या करना है पीली बस्तू का दान करें ओम स्रिम स्रिय नवा इस मंत्र का जब करें अब आईए हम बात करते हैं आज के दिन जन्म जातकों के बारे में आज जिन दर्शकों का जन्म दिन है उनके जन्म दिन की बहुत बहुत बदाई और आपका जन्म दिन सुभ हो मंगल में हो आप खुब आगे बढ़िए प्रकत करिए आपका शतुर्दिक विकास हो आप पर इस तारीक की जो जन में जातक हो तो उनका मुलांक होता है छे तो खास दोर से छे तारीक पंदरा चोविस तीथी की जो जन में जातक हो तो उनका मुलांक होता है छे नंबर वाले जो लोग होते हैं उनका जीवन बड़ा सांदार होता है चमतकारिक तरीके से उनके जीवन पर वर्तन होता है यह बर्स आपके लिए आर्थिक दिश्टिकोंट से उत्तम है घर बनवाएंगे गाड़ी खरीदेंगे माता-पिता का सुख मिलेगा घर मिन्या मेहमान आएगा उत्रोतर विकास होगा विदेश आत्र होने का यूग बन रहा है आपकी सारी परिशानिया दूर ह चाहर में चतुर्दिक विकास होगा जन्वरी से लेकर के जून तक का कालखंड आपके लिए उत्रोतर विकास होगा माली हालत अच्छी होगी सरकार से लाह मिलेगा राजनेतिक लाह मिलेगा इंड़स्ट्री लगा सकते हैं पुना जुलाई से लेके दिसंबर तक का का अध आपके लिए और स्वर्ले में इसमें उत्रोतर विकासों की प्रगत होगी जो बचा खुचा सेशकार है वो भी आपका संपन होगा तो देखा जाए तिया बर्स आपके लिए काफी अच्छा है सौधानी क्या परतनी है ओभर कॉन्फिडेंस में न रहें किसी पर प्लैंड ट् करिए कम से कम एक इस बुद्वार आप देखेंगे कि आपकी स्थी अच्छी होगी अब आईए हम बात करते हैं गुरू के नुस्खे की आज शुक्रवार हैं शुक्रवार को कहते हैं कि यह माता लक्ष्वी का दिन होता है कई बार क्या होता है कि आपकी कुंडिली में माता का सुक मिलता है ना बहन का सुक मिलता है ना आपकी की महिला मित्र का सुक मिलता है आप बहुत परिशान रहते हैं शुक्र को कहते हैं कि यह लक्ष्वी का धन का कारक होता है तो ज़िए आपकी कुली में शुक्रवार मजबूत नहीं है ता आपको मल्टीपुल तरीके की परिशानियों का सामना करना पड़ता है तो आप अपने सुक्र ग्रह को कैसे मजबूत करें इसके बारे में हम आपको उपाय बताएंगे और कैसे क्या मंत्र पढ़ें ताकि अपकी धनकी सित्य अच्छी हो और क्या करें कि आपकी जो जीवन है लक्जरी हो तो आप क्या करे कि शुक्रवार के देन प्राता काल उठें और उठने के बाद अस्नाद ध्यान करने के बाद सफेद रंग का वस्तर धान करें और वस्तर धान करके कमल का पुस्प लेकर के माता लक्ष्मी को अर्पित करिए और ओम स्रिम स्रिये नमा इस मंत्र का कम से कम आप एक माला जब क करिए और जोहां जब करते हैं वहां जो जल होता है वो ले करके घर में छिड़क दीजे और एक मुठी चावल किसी सफेद कपड़े में उसको बांग दीजे और जहां आपका तिजोरी है वहां रख दीजे निश्चित रूप से आपके घर में धन के स्थिती अच्छी होगी स पिश्चित रूप से आपके घर में सुक समरिधी ऐस्वरे आएगा और लगता है कि आपके पढ़ाए लिखाए करियर को लेका परिशान है तो उसके नाते धन की काफी कमी हो रही है और शुक्र आपका पांचवे भाव में बैठा है तो आप क्या करिए कि सफेद रंग का वस्तु दान करिए या दूद से बनी मिठाई दान करिए और लगता है कि धन आपको इच्छित धन चाहिए लगता है कि जैसे सुक समरिधी में कमी हो रही है बिलास्तापुर जीवन नहीं बेतीत हो रहा है धन को लेका अती परिशान है तो आप एक मंत्र लिख लिजिए ओ आपके घर में लक्षमी का अग्मन होगा और आपके माली हालत अच्छी होगी जीवन आपका सुक में और सम्रिधी से बहर जाएगा और एक काम और करना कि जब आपके घर खाना बनता है तो सुक्रवार के दिन गाय को आपने हाथ से रोटी और गुड जरु खिलावें आप के लिए अच्छा रहेगा तिया अगर उपाय करते हैं ता आपका जीवन सुक में हो जाएगा भाग गुरु कारिकरम में बस आज इतना ही फिर हम आप से कालिसी समय सी वक्त मिलेंगे तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत